नमस्कार, मैं हूं दिनेश चौधरी, ट्रेक्टर जंग्सन के सापता एक बुलोटिन में आपका स्वागत है। आईए जानते हैं खेती और ट्रेक्टर द्योग से जुड़ी इस सपता की प्रमुक्खबरें। सबसे पहले बात करते हैं बढ़े हुए लोकडाउन की। प्रदान मंतरी नरिंद्र मोदी ने कोरोना संक्रमन पर जीत के लिए लोकडाउन को तीन मैं तक बढ़ा दिया है। इस बार नियम और भी सकत होंगे। देश वासियों को संबोधित करते हुए प्रदान मंतरी ने कहा कि देश में खाद्यान का इस्टोक पर्याप्त मातरा में है। आई जानते हैं। अब बात करते हैं SBI की लेंड परचेज स्किम की। इस योजना के अंतरगत किसान भाईयों को जमीन खरीदने के लिए आसान रिण उपलब्द कराया जाएगा। जिन किसानों का लौन चुकाने का रिकॉर्ड बहतर है उनको SBI यह रिण देगा। इसमें जमीन की किमत का 55 प्रतिसत और अधिकतम 5 लाक रुपे तक का रिण मिलेगा। लौन वापसी की अवदी एक से दो साल में सुरू होगी और पूरा लौन चुकाने के लिए नौ से दस साल का समय मिल सकता है। अब बात करते हैं फसल बुआई के बारे में धान की उन्नत खेती के लिए मई वे जून का माँ बुआई के लिए उचित है। भारत में मुक्के तक 11 राज्यों में चावल की खेती होती है। किसान भाई इस से अच्छी आमदानी ले सकते हैं। धान छेतरफल एवं उत्पादन की दरश्टी से भारत का विश्व में चीन के बाद दूसरे स्थान है। देश में दान का वार्षिक उत्पादन 104 दसमलो 32 मिलियन टन तथा ओसत उत्पादकता 2390 किलोग्राम प्रती हेक्टियर है। देश में पस्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, तमिलनाडू, आंदर प्रदेश, बिहार, च्छतिसगड, ओडिसा, असम, हरियाना वे मद्दे प्रदेश, पिरमुकदान, उत्पादक राज्य हैं। अगली खबर है पसुपालक किसान भाईयों के लिए, गर्मी की सुरवात हो चुकी है, और ऐसे समय में पसुओं के लिए हरेचारे की बहुत आवश्यक्ता होती है, क्योंकि सही आर ना मिलने के कारण दूद में कमी आ जाती है। ऐसे में किसान भाईयों को नेपियर घास लगानी चाहिए, एक बार नेपियर घास लगाने के बाद तीन से पांस साल तक हरेचारे की कोई समश्या नहीं रहेगी। गुनवत्त पूर्ण हरेचारी की कमी का समाधान डूनने के लिए राश्ट्रिय डेरी अनुसंदान संस्थान काफी समय से सोध कर रहे थे, जो कि कुछ माँ पहले ही सफल हुआ है। इसी वीच अच्छी ख़बर है सोनालिका ट्रेक्टर्स की तरफ से, कम्पने ने लगतार तीसरे साल एक लाग से ज़्यादा ट्रेक्टर निर्यात करने के रिकोर्ड को कायम रखा है। इस बड़े हुए लोकडाउन में खेती से जुड़े कामों के लिए छूट भी गई है। लेकिन ही जरूरी है कि आप पूरी साहवदानी रखते हुए काम करें ताकि कोरोना संक्रमन से बचा जा सके। अगले सापता आप से फिर मुलाकात होगी ट्रेक्टर जंक्षन के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यावाद।